नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स में दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में ऑन नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना ना भूलना ताकि कोई अपडेट आपसे मिस ना हो सके। साथ में दोस्तों आप हमें टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टाग्राम फॉलो कर सकते हो, सभी लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों आज बात करने वाला हूँ दो सोलह रुपये के शेयर्स के बारे में। तो दोनों के दोनों penny stocks है और दोनों के Q4 नतीजे आउट हो चुके हैं। काफ़ी दमदार नतीजे हमें देखने को मिलते हैं Q4 में, राइट। एक कंपनी के तो नतीजे ऑलमोस्ट आप देख सकते हो, जैसे मैंने लिखा हुआ स्क्रीन में नौ सौ निन्यानवे परसेंट का प्रॉफिट अप हुआ है Q4 में। तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छी खबर है उन शेयर होल्डर्स के लिए जिन्होंने इस स्टॉक को होल्ड करके रखा हुआ है। अगर आपके पास ये स्टॉक है डेफिनेटली आप स्टॉक को कैरी कर सकती हो। और साथ में दूसरा जो स्टॉक है वो भी काफ़ी अच्छा लगता है, लास्ट काफ़ी सालों से स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है और अपने हाई से काफ़ी टूट चुका है। तो चाहो तो आप उस स्टॉक को भी अपनी नज़रों में रख सकते हो। वीडियो स्टार्ट करता हूँ, रिक्वेस्ट करूँगा अंत तक देखना, लाइक पक्का करना। तो हमारा जो पहला स्टॉक है आप देख सकते हैं, स्टॉक का नाम अभी आपको दिखाऊंगा। वैसे आपको यहाँ पर स्टैंडर्ड इंडस्ट्री दिख रहा होगा, लेकिन फिर भी आप देखिए यहाँ पर जैसे शुरू में बतलाया गया आपको मार्च दो हज़ार बाईस में कंपनी की सेल्स 430 करोड़ की है, ठीक है। तो आप बोल सकते हो कि कंपनी का जो प्रॉफिट है वो अदर इनकम से नहीं आया है, कंपनी की सेल्स के बाद आया है, ठीक है। प्रॉफिट आप देखिए 179 करोड़ का हुआ है, ऑलमोस्ट नौ सौ निन्यानवे परसेंट का अप देखने को मिलता है NET PROFIT पे, जो लास्ट ईयर दो करोड़ का लॉस था। तो आपके सामने है कि भैया ये सत्तर रुपये का, जिसका मार्केट कैप मात्र एक सौ आठ करोड़ है, काफ़ी उमदा नतीजे आए। बड़े-बड़े कंपनीज़ के भी इतने अच्छे नंबर्स नहीं आते जितने इस छोटी से penny stock के आए हैं। दोस्तों आप देख सकते हो जैसे आपको बताया जा रहा है कंपनी के बारे में, स्टैंडर्ड इंडस्ट्री के बारे में, स्टॉक में तीन परसेंट की तेज़ी थी। ये मैन्युफैक्चर करती है टेक्सटाइल, केमिकल एंड गारमेंट्स में, ठीक है। तो मतलब मल्टीपल इनके रेवेन्यू है। बाकी N S C B S C का penny stock है। और ये देखिए स्टॉक अपनी बुक वैल्यू से काफ़ी सस्ते में ट्रेड करा है, ट्वेंटी टू रुपये के आसपास की बुक वैल्यू है। और आर ओ सी देखिए दो सौ चौवन परसेंट, जैसे मैंने आपको बतलाया ना, तो भाई दो सौ चौवन परसेंट अपने आप में काफ़ी बड़ा नंबर होता है। तो डेफिनेटली स्टॉक को चाहो तो आप अपनी नज़रों में रख सकते हो। आपको एक बार शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखा देता हूँ स्टॉक का। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न स्टॉक में आप देख सकते हो प्रमोटर्स की होल्डिंग बीस परसेंट है एंड जी डी आई की होल्डिंग चार परसेंट है। बाकी पब्लिक में आप देख सकते हो कि आप पब्लिक का काफ़ी अच्छा पैसा लगा हुआ है, ठीक है। तो मैं आपको एक अपडेट देना चाहता हूँ कि स्टॉक में पब्लिक मतलब जनरल पब्लिक की होल्डिंग ज़्यादा है। तो आप क्या करोगे, जब भी ये स्टॉक आपका पैसा आपको एक डिसेंट रिटर्न देता है या रजिस्ट्रेशन के पास जाता है, तो वहाँ पर आप डेफिनेटली प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट करना। यही मेरी आप लोगों के लिए एडवाइस रहेगी स्टॉक में, ठीक है। बाकी एन एस सी में देख लेते हैं कैसा काम हो रहा है।
एनएससी में डेटा शो नहीं हो रहा है टेक्निकल ग्लिच के कारण। बीएसई में आप देख सकते हो एक लाख सत्तावन शेयर ट्रेड किए गए थे, सभी के सभी शेयर्स लोग घर लेके गए, हंड्रेड परसेंट की डिलीवरी स्टॉक में उठाई गई है। दोस्तों आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर STANDARD INDUSTRIES का चार्ट पैटर्न खोला हुआ है और लास्ट सिक्स मंथ से स्टॉक देखो मात्र ट्वेंटी परसेंट रिटर्न दिया है और लास्ट एक साल से स्टॉक रेंज में ट्रेड कर रहा है। तो डेफिनेटली स्टॉक को अपने ऑब्जर्वेशन में रख सकते हो। मेरे हिसाब से स्टॉक का चार्ट पैटर्न काफ़ी अच्छा है। अगर स्टॉक आपको पंद्रह रुपये की रेंज में मिलता है तो डेफिनेटली स्टॉक को बाय कर सकते हो और आप सिंपल सा स्टॉप लगा सकते हो बारह रुपये का। बारह रुपये का आप सिंपल सा स्टॉप लगा सकते हो। एंड जो स्टॉक के इमीडिएट रजिस्टेंस है वो बीस रुपये का पहला रजिस्टेंस है एंड सेकंड रेजिस्टेंस स्टॉक का निकल के आता है, अगर स्टॉक उसके ऊपर क्लोज कर देता है तो डेफिनेटली स्टॉक फिर आपको तेईस से चौबीस रुपये के टारगेट दिखा सकता है। ठीक है, तो ये था आपका पहला स्टॉक। उम्मीद है कि आपको स्टॉक अच्छा लगा होगा। अब बढ़ते हैं हमारे अगले स्टॉक की तरफ। तो ये अपना जो दूसरा स्टॉक है सोलह रुपये या पंद्रह रुपये के आसपास ही है, PUNJAB & SIND BANK। ठीक है, अपना एक पीएसयू सेक्टर का बैंक है और साथ में आप देख सकते हो कंपनी ने अभी भी Q4 नतीजा आउट करे जिसपे कंपनी को काफ़ी अच्छा मुनाफा हमें देखने को मिलता है। आप देखिए NET PROFIT कंपनी का ऑलमोस्ट तीन सौ छियालीस करोड़ का है, जो लास्ट ईयर आपका ऑलमोस्ट वन सेवेंटी नहीं ये रहा मार्च दो हज़ार इक्कीस में इस, इसको जो प्रॉफिट था वन सिक्स वन करोड़ का प्रॉफिट था। ठीक है, तो कंपनी का प्रॉफिट देखो इंक्रीज़ हुआ है लास्ट ईयर के कंपैरिजन भी और लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन भी, इसका मतलब ठीक है। ठीक है, तो डेफिनेटली आप चाहो तो PUNJAB & SIND BANK share को भी अपने ऑब्जर्वेशन में रख सकते हो। अच्छा स्टॉक है इन टर्म्स ऑफ, अगर देखो स्टॉक में ना वॉल्यूम ठीक है, साथ में एक पीएसयू सेक्टर का स्टॉक है, तो ये न्यूज़ के वजह से स्टॉक ऊपर जाएगा। ठीक है, बहुत सारे पीएसयू सेक्टर के स्टॉक आपको पता है एक ही रेंज में ट्रेड कर रहे हैं। ठीक है, देखो बत्तीस घंटे स्टॉक में उठाई गई है, छः लाख शेयर्स लोग घर लेके गए हैं। तो मैं यही बोलूँगा अगर PUNJAB & SIND BANK को बाय कर रहे हो तो आप थोड़ा लॉन्ग टर्म का विचार सोचना, क्योंकि ये स्टॉक बहुत स्लो मूविंग है। ठीक है, स्लो मूविंग का मतलब सोच रहे हो बहुत स्लो है ये स्टॉक। तो दोस्तों आप देख सकते हो जो ये आपका पीएसबी बैंक है, जैसे मैंने आपको बताया लास्ट वन ईयर से काफ़ी टूट चुका है और लास्ट पाँच सालों में स्टॉक काफ़ी टूट चुका है। ठीक है, सेवेंटी वन परसेंट टूट चुका है। अगर हाई से चेकआउट करोगे ना तो ये स्टॉक बहुत टूटा है भाई, ऑलमोस्ट नाइन्टी फाइव परसेंट टूट, टूटा है। ठीक है, लेकिन देखो लास्ट वन ईयर से स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है और साथ में कंपनी के नंबर्स भी अच्छे आ रहे हैं, तो उम्मीद है कि स्टॉक अच्छा कर सकता है फ्यूचर में। अगर आप लोगों ने स्टॉक को बाय कर लिया तो मैंने लास्ट वीडियो में आपको बोला था कि आप स्टॉक को पंद्रह रुपये सोलह रुपये बाय कर सकते हो आराम से, चौदह से तेरह रुपये भी आएगा तो वहाँ भी बाय कर लेना, मात्र दस रुपये का ऐसा लगा लो बस। ठीक है, क्लोजिंग बेसिस में ऐसे लगा लो दस रुपये का, एंड स्टॉक को आप इंतजार कर सकते हो थोड़े हायर टारगेट के लिए, क्योंकि देखो कंपनी के नंबर्स इंप्रूव हो रहे हैं। ठीक है, तो कंपनी के नंबर इंप्रूव है इसका मतलब फ्यूचर में कंपनी अच्छा कर सकती है, सिंपल सी स्टोरी है। ठीक है, तो इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। डेफिनेटली आप इन सोलह रुपये के दो शेयर्स को अपने ऑब्जर्वेशन में रख सकते हो। बाकी मिलते हैं आपको अपने अगले वीडियो तब तक के लिए bye bye, take care, good night.